Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Taskeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं किस तरीके से हम लोग एक नए टाइप के चार्ट को यूज कर सकते हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग यूज है इस चार्ट का। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर यहाँ पर हमें एक बहुत ही unique kind of, uh, chart type दिखता है जिसको हम लोग Bullet Chart बोलते हैं। तो किन स्पेसिफिक कंडीशंस में हम लोग Bullet Chart को यूज कर सकते हैं इसको हम लोग देखने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक सिनेरियो बता देता हूं और उस सिनेरियो के अकॉर्डिंग हम लोग Bullet Chart को प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखते हैं। गाइज, हम लोग हर पैरामीटर्स के अराउंड कुछ ना कुछ टारगेट जरूर रखते हैं। जैसे कि मान के चलते हैं कि आपकी कोई ई कॉमर्स की वेबसाइट है, आपके पास कोई प्रोडक्ट है, कोई भी सर्विस है और आप ये मान के चल रहे हैं कि मुझे इस मंथ का जो मेरा रेवेन्यू का टारगेट है वो लेट्स से 5000 जो है डॉलर्स है, ठीक है। इस मंथ का रेवेन्यू का टारगेट 5000 डॉलर्स है और आप कितना अभी मीट किया है उस टारगेट को, आपने कितना उस टारगेट को अचीव किया है, इसको आप इन Bullet Chart में शो कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आपने टारगेट डिफाइन किया 5000 डॉलर्स, अभी तक जो आपका रेवेन्यू आया है इस मंथ में वो आया है 3000 डॉलर्स, या लास्ट 28 डेज में या लास्ट 30 डेज में जो आपने रेवेन्यू कलेक्ट किया है वो 3000 डॉलर्स किया है, तो आप बेसिकली शॉर्ट हैं, ठीक है। तो आप इस चीज को डिफाइन कर सकते हैं चार्ट में, विजुअलाइज कर सकते हैं कि एक्चुअली मेरा टारगेट कितना है, ठीक है। रेवेन्यू का ही हम लोग एग्जांपल यहाँ पर लेकर चलते हैं कि रेवेन्यू का हमारा मंथली टारगेट कितना है और हम किस सिचुएशन में वर्स्ट हैं, किस में एवरेज है और किस में बेस्ट है। मतलब मंथली टारगेट अगर हमारा 5000 अचीव हो रहा है देन इट्स गुड। उसके अलावा भी हम वर्स्ट कब हैं, अगर हम 1000 से कम अचीव कर रहे हैं तो बहुत ही वर्स्ट केस है, ठीक है। और 2000 से अगर हम 4000 या 5000 के बीच में है तो हम मान के चलेंगे कि हम मॉडरेट परफॉर्म कर रहे हैं, एवरेज परफॉर्म कर रहे हैं, बहुत अच्छा नहीं है बट ठीक है, चलो एक बार काम चल जाएगा। तो ये एक्चुअली डिपेंड करता है, अ, कि किस टाइप से हम इसको लेना चाहते हैं, बट बेसिकली हमें जो इस स्पेसिफिक वीडियो में डिस्कस करना है वो ये है कि ये जो हमारा Bullet Chart है इसको हम प्रैक्टिकली किस तरीके से यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि एग्जाम्पल कौन सा लिया हम लोगों ने, रेवेन्यू का और टारगेट, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग इस चीज को लिख भी सकते हैं, ठीक है। So we will write over here कि जो हमारा मंथली टारगेट है वो कितना है, तो और ज्यादा हमें क्लियरिटी हो जाएगी। फाइन, मंथली टारगेट इज, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, लेट्स से इट्स 5000 डॉलर्स, ठीक है। मंथली जो सेल्स टारगेट है, जो भी आप स्पेसिफिक करना चाहें वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। मंथली सेल्स टारगेट जो है, ओके हेयर इट इज, तो ये मैंने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। थोड़ा बहुत जो आप इसको, आ, डिजाइन देना चाहें वो आप यहाँ पर इसको दे सकते हैं, right. And here it is, fine. And जो भी हम बैकग्राउंड कलर्स वगैरह अगर कुछ देना चाहते हैं, let me give this greyish colour, ये मैं दे सकता हूँ।
नाउ हमें शो क्या करना है, हमें शो करना है गाइज रेवेन्यू। फाइन, सो मैं यहाँ से एक uh, जो है अपना स्कोर कार्ड ले लूंगा यहाँ से, और स्कोर कार्ड में हम लोग गाइज यहाँ पर रेवेन्यू शो करा देंगे, ठीक है। विजुअलाइज हम लोग कर रहे हैं तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा ठीक लगे, इसके लिए आपको देखना भी पड़ता है कि एलिमेंट साथ में किस टाइप से लग रहे हैं, आप इनको प्रॉपरली जो है वो अलाइन करें, इन सारी चीज़ों को भी देखना पड़ता है आपको। So guys this is revenue for us. तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, यूजर्स की हमें ज़रूरत नहीं, हमें रेवेन्यू की ज़रूरत है, तो I will select revenue over here. Okay, here it is. ये गाइज हमारा रेवेन्यू हो गया यहाँ पर। अब ये हमारा रेवेन्यू सत्ताईस सौ सात है, ठीक है, डॉलर्स। तो अब हम लोग गाइज क्या करते हैं यहाँ पर, ये हमने मंथली जो हमारा टारगेट है रेवेन्यू का, रेवेन्यू भी कर सकते हैं इसको सेल्स से रिमूव करके, वो हमारा फाइव थाउजेंड डॉलर्स है। सो, अब हम लोग को इसको सेट करना है, ठीक है, uh, जो हमारा Bullet Chart है उसके अंदर। तो मैं यहाँ ऐड ए चार्ट के ऊपर आ जाता हूँ and here it is bullet chart. इसको मैं यहाँ पर प्लेस कर देता हूँ, कहीं पर भी आप प्लेस कर सकते हैं। मैं यहाँ पर बीच में एक बार के लिए प्लेस कर देता हूँ और अब हम लोग देखते हैं कि किस तरीके से काम करता है। तो गाइज यहाँ पर अब आपको राइट साइड में आना है, मैं रेंज यहाँ पर सेट कर देता हूँ गाइज। पहली जो रेंज है वो टू थाउजेंड है, दूसरी जो रेंज है वो फाइव थाउजेंड है और तीसरी जो रेंज है लेट्स से वो एट थाउजेंड है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो हम यहाँ कहीं जो है वो एग्जिस्ट कर रहे हैं, ठीक है, टू थाउजेंड, फाइव थाउजेंड और एट थाउजेंड। अब ये जो कलर्स हैं इनको आप अपने हिसाब से समझ सकते हैं। ये जो है वो बहुत ही पुअर परफॉर्मेंस है। यहाँ कहीं अगर हम बीच में ये जो थोड़ा सा ग्रेइश एरिया हमें दिख रहा है, अगर हम यहाँ कहीं हैं देन इट इज मॉडरेट, ठीक है, ये एवरेज हमारे लिए। और हम इसके बियॉन्ड हैं देन हम अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, हमने जो हमारा टारगेट है उसको भी अचीव कर लिया और हम अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, फाइन। तो यहाँ पर आपका मंथली रेवेन्यू टारगेट तो फाइव थाउजेंड दिख रहा है, बट यहाँ कहीं मार्कर नहीं है गाइस। तो यहाँ पर आप देखो शो टारगेट दिख रहा है हमें, ठीक है। हम चाहें तो इसको हाइड भी कर सकते हैं, हम चाहें तो यहाँ सेट कर सकते हैं। तो मंथली मैं इसको फाइव थाउजेंड कर देता हूँ। जैसे आप मंथली इसको फाइव थाउजेंड करेंगे, यहाँ पर आप देख रहे हो एक लाइन आपको दिख रही है, फाइन। तो ये हमारे जो Bullet Chart है उसका यूज है, Practical यूज आपने देखा किस तरीके से आप उसको यूज कर सकते हैं। एंड uh, मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि इसमें क्या है, थोड़ी सी आपको स्टाइलिंग देनी पड़ेगी, थोड़े से कलर कॉम्बिनेशंस देने पड़ेंगे। मैंने इसको ग्रेइश दे रखा है, बट uh, यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन होता है कि मैं रेंज कलर क्या रख सकता हूँ, ठीक है, और जो बार कलर है वो क्या रख सकते हैं। रेंज कलर ये जो ग्रे वाला है, ठीक है। तो अगर हम चाहें तो रेंज कलर हम लोग यहाँ चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं ग्रीन ले लेता हूँ, तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये रेंज कलर हमारा ग्रीन हो गया, ठीक है, और ये हमारा बार कलर है जो अभी हम कहाँ पर एग्जिस्ट करते हैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से। और भी ज़्यादा है, यहाँ पर आप देखो डेसिमल प्रिसीजन भी हमें दिया हुआ है। एक्सेस अगर आप शो करना चाहते हैं तो वो भी आपको यहाँ पर ऑप्शन है कि आप अपनी एक्सेस जो है वो शो करा सकते हैं। बैकग्राउंड एंड बॉर्डर कलर के ऑप्शंस हैं। तो यहाँ पर स्टाइल से रिलेटेड तो आपको पता है कि सभी एलिमेंट्स में जितने भी टाइप के हम चार्ट्स देखते हैं उनमें हमें ऑप्शन मिलता है। तो गाइज अगर आप इस टाइप से कुछ जो है क्रिएट करना चाह रहे हैं, आपकी रिक्वायरमेंट है, क्लाइंट भी इस टाइप से देखना चाह रहा है, तो आप ये जो Bullet Chart है इसको बेसिकली आप लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर हम लोग प्रीव्यू अगर करते हैं तो आपको कुछ इस टाइप से दिखेगा। आप किस टाइप से इसको कहाँ पर आपको सेट करना है आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि केवल सिम सिंगल जो है यही पेज नहीं रहेगा। जब आप रिपोर्ट्स बनाते हो बड़े सारे पेजेस भी हो सकते हैं उसमें ऐड हो, और भी बहुत सारे जो एलिमेंट्स हैं वो भी ऐड होते हैं, तो ये आप पे डिपेंड करता है कहाँ पे किस टाइप से आपको इसको रखना है। मैंने एक आपको Practical एप्लीकेशन बता दी कि किन सिचुएशंस में कैसे जो है हम लोग ये जो हमारे सामने इस टाइप के एलिमेंट्स हैं, चार्ट्स हैं, ठीक है, Bullet Chart है, इसको हम यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.